राम नाम के चमत्कार। राम राम दो बार एक साथ क्यों बोला जाता है? हिंदू धर्म में बहुत से लोग जब आपस में मिलते हैं तो एक दूसरे को राम राम संबोधित करते हैं। क्या आप जानते हैं एक साथ दो बार राम राम बोलने का क्या कारण माना जाता है? आदिकाल से ऐसी परंपरा चली आ रही है। ऐसा माना जाता है कि हिंदी की शब्दावली में र सत्ताईसवां शब्द है, आ मात्रा में दूसरा और म शब्दावली में पच्चीसवां शब्द है। इन तीनों अंकों का योग करें तो सत्ताईस प्लस दो प्लस पच्चीस बराबर चौवन। एक बार राम नाम का योग हुआ चौवन, दो बार राम राम का कुल योग हुआ चौवन प्लस चौवन एक सौ आठ। जब हम किसी मंत्र का जाप करते हैं तो एक सौ आठ मनके की माला फेरते हैं। ऐसा माना जाता है कि सिर्फ राम राम कह देने से पूरी माला का जाप हो जाता है। राम की महिमा अपरंपार है। राम नाम की महिमा से पत्थर भी तर जाते हैं। राम नाम की महिमा को हनुमान जी ने सिद्ध किया था जब ऋषि विश्वामित्र ने श्री राम को उन्हें मृत्यु दंड देने को कहा था। तुलसीदास जी ने राम नाम की महिमा करते हुए कहा है, राम नाम वेदों का प्राण है। इस राम नाम के मंत्र को भगवान शिव जपते हैं। वाल्मीकि जी उल्टा राम नाम मरा मरा जप कर भी पवित्र हो गए। तुलसीदास जी कहते हैं, यदि तू भीतर और बाहर दोनों ओर उजाला चाहता है तो मुख रूपी द्वार रूपी देहरी पर राम नाम रूपी मणिक दीपक को रख। उनका मानना है कि राम कथा वेदों में प्रसिद्ध है। राम नाम जपने वाले को कोई चिंता नहीं सताती। राम नाम निर्गुण ब्रह्मा और सगुण राम दोनों से बड़ा है। श्री राम का नाम कल्प तरु के समान है। राम का नाम हम सुख में, दुख में, किसी के जन्म पर, मरण पर कहीं भी ले सकते हैं।